भारत टीवी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ हैं विवेक विहार से निगम पार्षद संजय गोयल जी। संजय जी, बात करें निगम की, निगम में सैलरी नहीं मिल पा रही है कर्मचारियों को, पाँच महीने से ज़्यादा का समय हो गया, दिवाली आ गई है, नवरात्र के त्यौहार शुरू हो रहे हैं, ऐसे में बात कैसे करेंगे आप सैलरी के बारे में?
भारत टीवी के इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं येलो ग्रीन। सोच बदलो, कुछ अच्छा ट्राई करो।
देखिए, हमारी ये कोशिश रहती है कि हम समय पर सैलरी दें और सैलरी का जो पार्ट है, जो हमारा राइट है दिल्ली सरकार के द्वारा हर स, हर वर्ष जो हमारा बजट होता है सरकार का, उस पर साढ़े बारह परसेंट शेयर हमको मिलना होता है एम सी डीज़ को।
जी। जी।
और एम सी डी में यदि उस समय पर पैसा नहीं मिलेगा तो हम कैसे कर्मचारियों की सैलरी दे पाएंगे? क्योंकि एम सी डी में जो कार्य हैं, जैसे सफाई का है या उद्यान विभाग का है या स्ट्रीट लाइट्स हैं, अनेकों अनेक कार्य ऐसे हैं जिनको हमारे कर्मचारी पूरा करते हैं। और फाइनेंस जो है कमीशन है, उन्होंने ये एलोकेट फंड किया हुआ है, कोई हम भीख नहीं मांग रहे दिल्ली सरकार से।
जी।
समय पर क्वार्टरली इनको फंड्स देने होते हैं, वो जो नहीं देना चाहते ये डाउन, क्योंकि बीजेपी एमसीडी के अंदर ये डाउन करना चाहते हैं बीजेपी को, लेकिन बीजेपी का हमेशा कभी डाउन नहीं ना रही है ना रहेगी। हम जनता की लड़ाई को लड़ने वाले हैं, कार्यकर्ता हैं और इनको चाहिए कि समय पर हमको सैलरी दें। जो हमारा शेयर है पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए का इनका दो हज़ार बीस इक्कीस का बजट है, जिसमें बारह point five percent, twelve point five percent इसमें हमारा शेयर बनता है। उस शेयर को दें दिल्ली तीनों एमसीडी को, तो देखिए समय पर सैलरी भी मिलेगी, डेवलपमेंट के कार्य भी होंगे और अच्छे कार्य हम करके दिखाएंगे। लेकिन ये नहीं देंगे तो हम कैसे दे पाएंगे, क्योंकि हमारे पास जो इनकमिंग बजट, इनकमिंग हमारी रिसोर्सेज हैं वो हाउस टैक्स है, वो नाक के बराबर हमारे पास आता है, लगभग सवा दो सौ करोड़ रुपये आता है। पार्किंग है या कन्वर्जन है वो भी नाक के बराबर है। तो बिना दिल्ली सरकार के, और दिल्ली सरकार के हर पूरे देश के अंदर राज्य सरकार का दायित्व बनता है कि नगर निगमों को समय पर उनके एलोकेटेड फंड्स को देंगे तो हम एक अच्छे कार्य करके दिखा पाएंगे और अच्छा डेवलपमेंट भी कर पाएंगे। लेकिन
जी संजय जी, बात करें विवेक विहार की, आपके पास पंद्रह साल रही हैं प्रीति बहन, ऐसे में जब आप आए किस तरीके से आपने कार्य को संभाला और क्या-क्या आपने यहाँ प्रगति की है?
देखिए, यहाँ दस जो है क्लस्टर हैं, सेवा बस्तियाँ हैं, जैसे कलंदर कॉलोनी है, दीपक कॉलोनी है, दिलशाद विहार है, हनुमान बस्ती है, राजीव कैंप है, सोनिया कैंप है, राधक नगर है, अंबेडकर कैंप है, वाल्मीकि बस्ती है, फ्रेंड्स कॉलोनी है। ये सारी सेवा बस्तियों में नालियाँ निकलती नहीं थी, निकलती थी तो वो समय पर उनका कूड़ा नहीं उठता था। तीन तीन चार चार दिन, पाँच पाँच दिन, छः छः दिन हो जाते थे और ठोकरों से फिर दोबारा चला जाता था।
जी।
हमने आते ही उसको ये एश्योर किया कि सबसे पहले जैसे ही नाली निकलेगी तुरंत with in half an hour मैक्सिमम वन आवर जैसे ही पानी उसके अंदर से निकल कर नाली में दोबारा चल जाएगा, सूखा कूड़ा उठाकर उसको डाला जाएगा। और ये मैं आपको कह नहीं रहा, आप जाकर आ, मैं चाहूँगा कि आप एक बार क्लस्टर्स में जाएं, वहाँ लोगों से पूछें क्या व्यवस्था आने के बाद चेंज हुई है। ये तो उनको नाली का कीड़ा कहा करते थे और वोट भी लेते थे क्योंकि इनको और नाली का कीड़ा भी कहते थे, ये तो ऐसे लोग हैं।
अच्छा।
तो जनता ने जनता को बत, पता जब लगा कि इस तरह की स्थिति हो सकती थी और इन्होंने हमारे साथ ऐसा किया। और वहाँ दो ग्राउंड्स हैं, एक को इन्होंने गंदे पानी का तालाब बना दिया, दूसरा कम से कम 600 ट्रक कूड़ा मैंने आने के बाद उन प्लॉट से उठवाया। वहाँ की जनता से पूछिए कि क्या चेंजेस उनकी लाइफ में आए हैं उसके बाद में, क्योंकि सभी को अधिकार है। जब हम वोट लेने का अधिकार हमारा है, हम वोट मांगने जाते हैं, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जनता को वो सुख सुविधाएं दें, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो। और गरीब आदमी का ये मतलब नहीं कि वो उसके लिए हम वो कूड़े में उनको रखें, कूड़े के ढेर में रखें। तो ये व्यवस्था हमने की। दूसरी बात, ये एश्योर किया कि क्षेत्र में रोड पर आप तो न्यूज आप चैनल चलाते हैं तो आप खुद जाकर देखिए। मैं तो ये कहता हूँ रात को, सुबह तो लोग सब कहते हैं कि सुबह सफाई है, क्योंकि अब सुबह सफाई हो गई है। आप पाँच बजे, छः बजे, सात बजे, आठ बजे किसी भी समय आप पूरे वार्ड में घूमिए, फिर कहिए मेरे को फ़ोटो ला के दीजिए सर, यहाँ संजय जी देखिए कूड़ा पड़ा है और ये कई दिनों से पड़ा है, तब मैं आपको मान जाऊँगा कि ये सफाई नहीं है। हमने बहुत चेंजेस किए हैं। मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरे वार्ड के अंदर चौबीसों घंटे सफाई रहे। और जनता को भी हम आग्रह करते हैं, जितनी सरकार की ड्यूटी है, जितनी एमसीडी की ड्यूटी है, उतनी हमारी भी ड्यूटी है कि हम खाने पीने के सामान को प्रॉपर डस्टबिन में डालें। डस्टबिन नहीं है उपलब्ध तो घर पर ले जाकर डालें। जब खाने का शौक़ हम रखते हैं तो रोड पर ना डालें।
जी।
दूसरा, हमने आने के बाद जो पार्क्स की जो सुविधा हालत ख़राब थे, सारा सिस्टम टूटा पड़ा था, पार्कों में माली नहीं जा पाते थे। अब तो जबकि आने के बाद मेरे तीन साल में बहुत सारे माली रिटायर भी हुए हैं, लेकिन जनता ने हमारे आग्रह को स्वीकार किया और हमने लोगों से कहा ये आपका सौभाग्य है कि विवेक विहार वार्ड में आप रहते हैं और इसमें पार्क आपके सामने है और घर आपके पास है।
जी।
तो एक इच्छा होती है इंसान के अंदर कि मेरा फार्म हाउस होना चाहिए, इसको फार्म बनाइए और हाउस आपके पास है तो फार्म हाउस बन गया, ऑटोमेटिक मिलकर काम करेंगे तो व्यवस्थाएं हो सकती हैं। तीसरा, हमारा स्ट्रीट लाइट्स का सबसे बड़ा काम है कि आज मैं कह सकता हूँ कि 99% लाइट्स मेरे, चाहे वो हाई मास्ट लाइट हो चाहे स्ट्रीट लाइट्स हों, वो प्रॉपर तरीके से ऑन रहती हैं, समय पर ऑन रहती हैं, समय पर बंद होती हैं। और चौथा, हमारे जो गड्ढे हैं वो कभी भरते ही नहीं थे, रोड्स पर रहता था। अब ये कोशिश रहती है कि मेन रोड्स पर जितने भी वर्क डिपार्टमेंट का कार्य है उसको प्रॉपर पूरे तरीके से समय समय पर उसको कराया जाए, क्योंकि फंड्स नहीं है तो हमारे पास में दिल्ली सरकार ने अपने विधायकों का फंड तो चार करोड़ से दस करोड़ कर दिया, लेकिन जो पिछले तीन साल में हमको जो फंड सिर्फ मात्र मेरे को तीस लाख रुपए मिले हैं, और तीस लाख में भी जो उसके जो कॉन्ट्रैक्टर की पेमेंट है अगले पाँच साल में होनी है, तो उसमें तीस लाख में क्या काम करेंगे?
जी।
पैसे काम तो पैसे से चलेगा, और बिना पैसे के कोई भी कार्य संभव नहीं है।
जी। हम्म हम्म।
हम जनता की अपेक्षाओं पर कई बार खरा नहीं उतर पाते, क्योंकि जनता कहती है कि ये नाली बननी है, ये रोड बननी है। अब इन्होंने दिल्ली सरकार ने वो कार्य भी अपने हाथों में ले लिया है और कहा है कि हम करेंगे कुम, ना तो ये स्वयं करते हैं ना हमको करने देते। समय पर अब भी देखेंगे तो जाएंगे तो इतनी अव्यवस्था इनके पास है, लेकिन हम एमसीडी का जो कार्य है जो आपने मेरे से कहा, और पांचवा जितना भी है फैक्ट्रीज़ हैं हमारे यहाँ पर, वो प्रॉपर तरीके से अपने लाइसेंसेज बनवाएं। आज मैं कह सकता हूँ कि मैं खुले में कहता हूँ कि बिना भ्रष्टाचार के आप कार्य करिए और आपको लाइसेंस मिलेंगे, फैक्ट्री लाइसेंस हो, हाउस टैक्स के लोगों के पेंडिंग केस पड़े थे वो सब सॉल्व कराए लोगों के। तो ये खाली झाड़ू लगा देने से, बड़ी-बड़ी बातें कर देने से काम नहीं चलता है। ये काम समुचित विकास जो एमसीडी के अंदर है, चाहे वो फैक्ट्री लाइसेंस हो, चाहे ट्रेड लाइसेंस हो। आज मैं कह सकता हूँ कि मेरे वार्ड में कोई सीलिंग नहीं हुई है। और क्यों नहीं हुई सीलिंग? क्योंकि लोगों को एजुकेट किया हमने कि भाई आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप ये काम कीजिए। तो बहुत सारे कार्य ऐसे होते हैं जो दिखाई नहीं देते, लेकिन जनता को पता होता है कि कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता। तो इसलिए मेरे पास तो ट्वेंटी फोर आवर्स मैं कह सकता हूँ कि वार्ड के साथ साथ अन्य क्षेत्र में भी हम लोग काम करते हैं, अन्य जो वार्ड्स हैं हमारे जो साथी निगम पार्षद हैं, मिलकर हम काम करते हैं। और पैसा होगा तो हम दिखाएंगे कैसे काम होता है। जो इतना फंड इनको मिलता है समय पर लगाएं, समय पर व्यवस्थित तरीके से लगाएं तो जनता भी खुश रहेगी और काम भी होगा। लेकिन खाली पानी बिजली फ्री कर देने से, या आज बिजली इन्होंने फ्री करी और बिजली का आपके लोगों के बिल इतने आए हुए हैं, किसी का दस हज़ार, किसी का पाँच हज़ार, किसी का दो हज़ार, नाम को फ्री है वो।
जी जी।
जनता तो अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। आपको जानकर हैरानी होगी कि ये जो जिसको राशन की बात करते हैं वो तो मोदी सरकार के द्वारा राशन दिया जाता है, इनके पास तो खाली डिस्ट्रीब्यूशन है, ये तो डिस्ट्रीब्यूशन भी प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाए।
जी।
इन्होंने तो हथियार डाल दिए थे। कोरोना में क्या स्थिति करी इन्होंने, पाँच लाख केस हो जाएंगे इकतीस जुलाई तक, पाँच लाख अभी तक पूरा जुलाई भी चला गया, अगस्त भी चला गया, सितंबर भी चला गया, और अक्टूबर आधा चल रहा है, आधा जा चुका है।
जी।
तो कैसे संभव है कि जनता को तो डराते हैं, भयभीत करते हैं ये लोग। ये इनको नाचने आवे आंगन टेढ़ा, सिर्फ और सिर्फ ये एडवर्टाइजर्स है, एडवर्टाइजमेंट करना चाह जानते हैं, क्योंकि जनता के पैसे का दुरुपयोग करते हैं।
जी।
इन्होंने फंड्स को एलोकेट इस तरह से किया, हर समय टीवी पर चमकते हैं, दो बाइट देते हैं, दस मिनट दस सेकंड। आ, आप बताइए डेंगू और मलेरिया वो विभाग किसका है? एमसीडी पे कर्म, इनके पास कोई कर्मचारी है कि पूरे क्षेत्र में कि जो जिन्होंने डेंगू को भगाने का काम किया? क्योंकि इनके पास फंड्स है, हमको देते नहीं फंड्स एडवर्टीजमेंट का, हम कर, कर नहीं पाते और काम हम करते हैं, हमारे कर्मचारी काम करते हैं। आज मैं कह सकता हूँ पिछले तीन सालों के अंदर इस वार्ड में ना कोई एक डेंगू का पेशेंट है, ना कोई मलेरिया का पेशेंट है और हुआ, और ना अब कोरोना के अंदर भी हमने सफाई व्यवस्था को चाहे कितनी भी परेशानियां रही हों, सैनिटाइज प्रॉपर तरीके से कराया। मेरे को सुबह मॉर्निंग में कोई ए, ए, भी कह देते हैं, दोपहर तक यदि दो बजे तक हमारे पास तीन बजे तक कॉल आ जाती है कि आज सैनिटाइज कराना है, तो हम कोशिश करते हैं कि सेम डे कार्य कराने की, नहीं तो नेक्स्ट डे तो हंड्रेड परसेंट कार्य हम करते हैं।
जी।
तो बहुत सारे काम ऐसे हैं जो जनता को, और मैं दूसरी बात ट्रांसपेरेंसी जो बात आप कर रहे हैं पंद्रह सालों का और इस साल का तीन साल का कार्यकाल की, मेरे यहाँ पर कोई यदि निवासी अधिकारी को फ़ोन करता है और अधिकारी काम नहीं करता है तो मैं अधिकारी से कहता हूँ कि पेमेंट आपको जो सैलरी है ये जनता के टैक्स से मिलती है, मैं नहीं देता हूँ ये, ये it's your responsibility, it's your duty to perform properly.
जी। जी।
और आपकी यदि मेरे पास कोई शिकायत आती है जनता की, हमने कहा और एक काम नहीं किया, तो आप you can go from my ward. ये सबसे बड़ी ट्रांसपेरेंसी है, ईमानदारी के साथ काम करते हैं हम, कहते जो कहते हैं वो करते हैं, ये जो कहते नहीं है जनता को बेवकूफ़ बनाने इन्होंने बनाया, देश को पीछे छोड़ दिया इन्होंने। तो इसीलिए ऐसे लोग जो है सिर्फ और सिर्फ पैरों को छूने वाले, प्यार से बात करने वाले आज नहीं चलने वाले, आज काम करने वाले लोगों की ज़रूरत है, जो जिनको नॉलेज है, पढ़े लिखे लोग हैं, अच्छे लोग हैं, जो ईमानदारी से काम करें, उनकी व्यवस्थाएं भी तो देखनी होंगी। खाली किसी के खड़े हो जाएं, किसी को बैठ जाएं, हाँ जी भाई साहब, ये इससे तरह से काम नहीं चलने वाला है। जनता की अपेक्षा है तो जनता के कार्य को पूरा करने से होंगी। तो पूरे एमसीडी के जितने विभाग हैं वो तो पंद्रह साल रहे, इनसे पूछ लीजिए पंद्रह साल में कौन कौन से विभागों को इन्होंने कितना काम किया है। और मेरे से कोई एक भी विभाग ऐसा, आप पूरी बुक उठाइए और जितने किसी भी विभाग के अंदर डिबेट करने के लिए मैं तैयार हूँ। तो इसलिए कह देने मात्र से ठीक है, जनता को उस समय ऑप्शन नहीं था, मिला तो अब काम कर रहे हैं। आप जाइए ना पीछे जाइए, विवेक विहार की बैक लेंस की स्थिति देखिए, पहले बैक लेंस साफ ही नहीं होती थी विवेक विहार की।
जी जी।
आज मेरे हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ, आप तुरंत जाइए, चैलेंज है मेरे आपको कि किसी भी बैक लेन में यदि कूड़ा मिल जाए तो कहिएगा संजय जी आप तो झूठ बोलते हैं, आप झूठ बोलते हैं, आप कहते कुछ है करते कुछ हैं, आप भी अनेक अन्य नेताओं की तरह से हैं। तो ये काम ऐसे काम है जिनको मैं चैलेंज के साथ काम करता हूँ, मैं खाली कह देने मात्र से नहीं है। तो जो
संजय जी, नई टीम तैयार हो गई है बीजेपी की और नगर निगम चुनाव 2022 में आ रहे हैं, क्या कहेंगे नई टीम के लिए?
हाँ हाँ। टीम अच्छी टीम है विवेक अपने बीजेपी की, और कार्य कर, हमारे कार्यकर्ता कभी भी किसी उसके स्वार्थ को लेकर काम नहीं करते हैं, वो जनता की सेवा के लिए काम करते हैं, चाहे हम विपक्ष में भी रहे हों, हमेशा हमने जनता की सेवा की। आज देखिए कोरोना महामारी में हमारी में दिल्ली सरकार में दिल्ली में हमारी सरकार नहीं है, लेकिन क्या आपको पूरी दिल्ली के अंदर कोई आम आदमी पार्टी का ऐसा कार्यकर्ता नजर आया जिसने जनता की सेवा करते हुए नजर आए हो? यहाँ तो हर घर में हमारे कार्यकर्ता, हर समिति, हमारे बूथ पर लोगों की जिनकी पूरा था वो काम करते हैं और सेवाएं की हैं लोगों की। इसलिए हम सब लोग एक निस्वार्थ भाव के साथ काम करते हैं और निस्वार्थ भाव के साथ काम करेंगे। और ये नहीं है कि किसी को क्या मिला क्या नहीं मिला, दायित्व तो आते जाते रहते हैं। इसलिए कोई ऐसा हमारा कार्यकर्ता एक स्वयं सेवक के नाते काम करता है और स्वयं सेवक के नाते काम करता रहेगा, चाहे उसको कोई दायित्व मिले या ना मिले, तब भी एक समाज की सेवा को अपना एक दायित्व मानते हुए कार्य करता है। तो इसलिए।
जी, ये हैं संजय अग्र, संजय गोयल जी, विवेक विहार से पार्षद हैं। इन्होंने कहा कि सेवा ही हमारा, सेवा ही एकमात्र हमारा उद्देश्य है और जनता की सेवा हम करते रहेंगे और निश्चित रूप से कमल जरूर खिलने वाला।